श्री गनेशाय नमाहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चढ़ाव आते हैं वो चंद्रमा की स्तिति ले कर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉर्डिंग हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो आज चंद्रमा की स्तिती आपकी कुंडली में बहुत बढ़िया रहेगी आज चंद्रमा आपकी कुंडली में भागय स्थान में है यानि नौवे स्थान में रहेंगे इस वज़े से चंद्रमा का आप पर सकारात्मक परिणाम दिखेगा इस दिन आप शांत रहोगे, स्थिर रहोगे, उर्जावान रहोगे और आपको दिन भर प्रसंदता की अनुभुती रहेगी ये दिन आपके लिए अपने परिवार जनों के साथ किसी टूर पर या किसी यात्रा पर जाने की प्लानिंग करने के लिए काफी अच्छा है इस दिन यात्राय करना भी आपके लिए काफी शुब रहेगा, लाबदायक रहेगा अपने कारोबार से सम्मंदित या ओपिस से सम्मंदित यात्रा भी कर सकते हैं और कोई परसनल टूर भी आप अरेंज करते हैं तो आपके लिए ये समय बहुत बढ़िया रहेगा लेकिन इस समय में आपको समय की कमी रह सकती है, हो सकता है यात्रा के लिए या कई जाने का प्लान तो हो लेकिन आप समय ना निकाल पाए ये संभावना भी बनी हुई है, अगर करियर की बात करें तो ये समय आपके लिए काफी बिजी रहेगा काम का बोजा ज्यादा रहेगा कोई एक्स्ट्रा काम भी करना आपको इस समय में पढ़ सकता है लेकिन ये चीजे आप के लिए आसान होगी ये सारे काम आप आसानी से कर पाओगे स्टूडन्स के लिए भी ये दिन काफी अच्छा रहने वाला है स्टूडन्स को अच्छे समाचार इस समय में मिल सकते है स्टूडन्स को अपनी मेहनत का पूरा फल मिलने की संभावना बनी हुई है बिजनेस करने वालों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा बिजनेस में अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे करीब करीब सारी चीजे आपके हिसाब से होती हुई दिखाई दे रही है भविश में अगर आपको कोई नया व्यापार शुरू करना है तो उसकी प्लानिंग कर सकती है नया व्यापार इस समय में शुरू करने की योग भी बन रहे है इसलिए डट कर मेहनत करे सब कुछ मेहनत से मिलता है कामों से मिलता है भाग्य के भरो से बैटने वालों को कभी कुछ भी नहीं मिलता लेकिन मेहनत का फल अवश्य मिलता है इसलिए प्रयास करना हमारे हाथ में है आप प्रयास जरूर करे आगे दिन अच्छे है इस समय में आपके जीवन में सफलता पाने के काफी अच्चे मोके आपको मिल सकते हैं उन मोकों का लाभ आपको उठाना होगा अगर Personal Life की बात करते है Love Life की बात करें तो Love Life के लिए आपके सितारे इस समय में स्तीरताव शांती फैला रहे हैं लव लाइफ के लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा, समय थोड़ा बीजी चल रहा है, फिर भी साथ वक्त गुजारने के लिए समय अच्छा है, पार्टर के साथ कोई जगडा या मनमुटाव है, तो वो इस समय में दूर हो सकता है, पॉजिटिव सोच रखकर जीवन में आग अगर स्वास्त की बात करते हैं, तो इस दिन आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा, स्वास्त के लिए दिन पूरी तरह से सकारत्मक है, मांसिक तोर पर आप फिट रहेंगे, फिजिकली भी आज आपकी सेहत बढ़िया रहेगी, इसलिए आज आपका दिन बहुत अच्छा गुजरने वाला है, पुरानी परेशानिया कम होती नजर आएगी, कुछ सेहत से जुड़े प्रॉब्लेम्स जो काफी समय से सता रहे थे, उनमें भी आपको आराम इस समय में मिल सकता है, इस दिन पीले रंग का इस्तेमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा, और इस दिन त राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा, दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है, तो वीडियो आगे जरूर देखे, नमस्कार दो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है, अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्त प्रभावित करती हैं, और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारों तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती हैं, परन्तु हम उसको नहीं देख पातें, इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती हैं, जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है, जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं, दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती हैं, कहीं से भी बाहर से आती हैं, कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं कही पर भी उतार देते हैं कुछ-कुछ लोग तो घर के entry के main door के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सुत्रे रखे और उनको उनकी जगय पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की हैं तो बोहती अच्छी बात है वहां पर उन्हें रखे साप सुत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगय पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान ज़रूर रखें साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जीन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें पूरी तरे से साप सुत्रा रखें क्लीन रखें साथ ही दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम स सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रख हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन आईना तस्वीरे इलेक्ट्रोनिक सामान सोफा कुरसी प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चिरशेडाहट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घ गर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है दोस्तों मुख्यद्वार भी हमेशा साप सुत्रा रखे मुख्यदार मुख्यद्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि म पांसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसे के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहि जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखेतें उन्हें भी साप करते रहना चाहिये जिन चीजों को हम मेंटे नहीं कर पाते साफ नहीं रख उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथी दोस्तों कुछ तस्वीरे हैं जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हां में समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर निगेटिविटी दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हां इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटना है घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर के हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरक्य ला सकते है, धन ला सकते है मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद